हाय फ्रेंड्स, आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं डॉक्टर सुबोध चंद्र सिंह को। कोरोना वायरस से संबंधित हम न्यूज के बारे में कुछ चर्चा करेंगे। ग्रामीण चिकित्सक द्वारा ही भेजा हुआ न्यूज है और हमारे चैनल का काम है ग्रामीण चिकित्सकों तक पहुंचाना। बहुत सारे ग्रामीण चिकित्सक को मालूम भी होगा, बहुत सारे ग्रामीण चिकित्सक को मालूम नहीं भी होगा। आप कोरोना वायरस का जो भी वैक्सीन है वो ये मत समझिए कि दूसरों को पड़ने वाला है। ये सारे जितने स्वास्थ्य से रिलेटेड कर्मचारी हैं, डॉक्टर हैं, चिकित्सक हैं, हर किसी को आपको ये वैक्सीन लगेगा। और ये दरभंगा से प्रकाशित आपका ये समाचार है। अब किस तारीख में है ये तो नहीं है इसमें, लेकिन किसी मित्र ने आपको शेयर किया है, आप देख सकते हैं। और आइए देखते हैं, थोड़ा सा हम पढ़ के सुना देते हैं क्या लिखा है। प्रथम चरण में स्वास्थ्य विभाग से जुड़े सभी कर्मियों का टीकाकरण किया जाएगा। इसके अतिरिक्त जितने भी निजी क्लिनिक, ग्रामीण चिकित्सक, इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है ग्रामीण चिकित्सक हैं, उनका भी टीकाकरण किया जाएगा। जिला प्रबंधन, जिला स्वास्थ्य समिति विशाल कुमार ने बताया कि जिले में स्वास्थ्य सेवा से जुड़े चिकित्सकों एवं कर्मियों की संख्या निजी क्लिनिक को समाहित कर लगभग बीस हजार होंगे। आप देख सकते हैं एक जिले में कितने स्वास्थ्यकर्मी हैं और इसमें साफ-साफ लिखा हुआ है ग्रामीण चिकित्सक, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा यदि बड़ा कर के आपको दिखाने की हम कोशिश कर रहे हैं, आप देख सकते हैं ग्रामीण चिकित्सक यहाँ पर लिखा हुआ है ग्रामीण चिकित्सक सभी का टीकाकरण होगा। और टीका लेने में कुछ सावधानी होती है, नया नया वैक्सीन है तो बारे में इसकी जाननी चाहिए, कोई इसका साइड इफेक्ट तो नहीं है, आप इस पर नज़र बनाए रखनी चाहिए। और टीके का भी कभी-कभी साइड इफेक्ट देखने को आता है, इसमें होम्योपैथिक दवा बहुत ही बेहतरीन काम करता है। इंजेक्शन लगने के बाद में किसी भी तरह का दिक्कत होता है तो आपको मेजेरियम और आपको मर्कसोल, कभी-कभी अर्निका अच्छा काम करता है। और इसका कभी-कभी घाव बनने लगे तो कैलेंडुला होम्योपैथिक दवा का प्रयोग करें, इसमें बहुत ही कारगर है। तो इसमें यदि आप ग्रामीण चिकित्सक हैं तो आपके लिए खास न्यूज है और ग्रामीण चिकित्सकों का साफ-साफ इसमें चर्चा किया गया है। इसलिए इस वैक्सीन के बारे में आप खुद जानिए, लोगों को भी जानकारी दीजिए ताकि पूरे हिंदुस्तान को बचाया जा सके।
और एक एक जानकारी इसमें महत्वपूर्ण है और सबसे पहले स्वास्थ्यकर्मी को ही लगेगा और टेस्ट किया जाएगा, इसका रिजल्ट अच्छा है या नहीं है, कितना अच्छा है। उम्मीद है काफ़ी शोध करके आने के बाद में अच्छा ही होगा, फिर भी कुछ साइड इफ़ेक्ट होते हैं। अगर टीका लेने के बाद में किसी को कोई दिक्कत आती है तो तुरंत उस पर अमल की जानी चाहिए। ऐसे तो टीका सुरक्षा के लिए आता है, पूरा सुरक्षित रहता है, फिर भी नए टीका में कोई भी अगर आपको साइड इफ़ेक्ट देखने में आता है उसका, तो आपको तुरंत संबंधित चिकित्सा पदाधिकारी से आपको सूचना आपको देनी चाहिए चिकित्सा पदाधिकारी को, और लेनी भी चाहिए, इसमें पीछे नहीं हटनी चाहिए। तो आज के खास वीडियो में बस इतना ही। और ग्रामीण चिकित्सक हैं, स्वास्थ्यकर्मी हैं, कर्मचारी हैं, तो आपके लिए खास है और इस पर आप एक नज़र ज़रूर दौड़ाएं। कोरोना वायरस के समाचार आप लेते देते रहें और इसके बारे में भी प्रचार प्रसार करें। मैं आशा करता हूँ आज का वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। आज के वीडियो में बस इतना ही, शॉर्ट रहेगा। जय हिंद, जय भारत।